हेलो फ्रेंड्स आज से हम हमारा वेबसाइट डिजाइनिंग का टुटोरियल स्टार्ट करने जा रहे है तो फर्स्ट वेबसाइट डिजाइनिंग में हम फर्स्ट टुटोरियल में सौट्वेर रिक्वार्मेंट देख लेते हैं सौट्वेर रिक्वार्मेंट में हमें software की जो requirement होती है वो software प्रोवाइड करती है जिसे हम id बोलते है उसमें id में designing करने के लिए notpad या तो आप notpad plus plus या dream viewer यूज़ कर सकते हो तो इस इन तीनों में से जो notpad है वो हम windows जब install करते है तब हमें by default दी जाती है id उसके बाद है notpad plus plus और dream viewer अब dream viewer जो है उसके लिए हमें license लेने की ज़रूरत पड़ती है वो freeware नहीं है तो इससे अच्छा है कि हम notpad यूज़ करें और अगर हमें output so करना है जो हमने code किया है उसका तो उसके लिए हम browser य वो browser में run होती है तो उसके लिए mozilla firefox या तो internet explorer या chrome safari कुछ भी यूज़ कर सकते हैं हम यहाँ पर firefox यूज़ करेंगे और आप internet explorer भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि वो by default windows install करते ही हमें internet explorer दिया जाता है तो software requirement में इतनी चीज़ है कि यहाँ हम code के लिए notpad यूज़ करें और ब्राउजर में अगर हमें output सो करवाना है तो उसके लिए browser यूज़ करें और ब्राउजर में हम firefox यूज़ करेंगे thank you for watching this video